नमस्कार दोस्तों, क्या आप एक स्टूडेंट हैं और आप उच्च शिक्षा प्राप्त करना चाहते हैं या आप अभी अपना एग्ज़ाम देने वाले हैं, बोर्ड के एग्ज़ाम आ रहे हैं, तो आप अपने एग्ज़ाम में अच्छे नंबर लाना चाहते हैं। अगर आप अपने जीवन में उच्च शिक्षा प्राप्त करना चाहते हैं या किसी भी एग्ज़ाम में अच्छे नंबर लाना चाहते हैं, अच्छी पोजीशन प्राप्त करना चाहते हैं, तो आपको एक उपाय बता रहा हूँ जो अवश्य करना चाहिए। अगर आप ये उपाय करते हैं तो इन दोनों कामों में, यानी कि उच्च शिक्षा प्राप्ति में और बोर्ड एग्ज़ाम या किसी भी एग्ज़ाम में अच्छे नंबर लाने के लिए, अच्छी पोजीशन प्राप्त करने के लिए आपके लिए बहुत ही उपयोगी रहेगा। तो अगर आप जानना चाहते हैं कि वो उपाय क्या है तो इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिए। अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल jyotish mantraa को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आपको आने वाली 21 तारीख यानी कि 21 फरवरी को शिवरात्रि है। ज़रूरी नहीं कि आप इस शिवरात्रि ही करें, ये जो उपाय है वो किसी भी शिवरात्रि को किया जा सकता है, क्योंकि अभी शिवरात्रि आने वाली है तो इसलिए मैं इस शिवरात्रि की बात कर रहा हूँ। वैसे आप किसी भी शिवरात्रि को ये प्रयोग कर सकते हैं। तो आप क्या करेंगे, शिवरात्रि के दिन ओंकारेश्वर में जो ममलेश्वर भगवान है, आपने ओंकारेश्वर का नाम सुना होगा, ओंकारेश्वर में ममलेश्वर ज्योतिर्लिंग है, तो ममलेश्वर ज्योतिर्लिंग आपको जाना है और वहाँ भगवान शिव को पंचामृत से उनका अभिषेक करना है। पंचामृत आप जानते ही पांच चीज़ों का बनता है, तो पंचामृत से भगवान शिव का अभिषेक करना है और अभिषेक करने के बाद अपामार्ग और बिलपत्र भगवान शिव को अर्पित करना है और साथ ही ओम दयानिधि नमः इस मंत्र का 108 बार जाप करना है। अगर आप ये प्रयोग शिवरात्रि को करते हैं तो आपके शिक्षा के क्षेत्र में आने वाली किसी भी प्रकार की अगर कोई मुसीबत है, किसी प्रकार की बाधा है, तो इससे अवश्य दूर होगी और साथ ही आपको उच्च शिक्षा प्राप्ति में भी सहायता मिलेगी। आप किसी भी लेवल की शिक्षा प्राप्त कर सकते हैं अगर आपने ये छोटा सा उपाय किया तो। यहाँ पर मैं एक बात बताना आपको ज़रूरी समझता हूँ कि अगर आप जो मैंने जगह बताई है, यानी कि ओंकारेश्वर में जो ममलेश्वर ज्योतिर्लिंग है, वहाँ पर अगर आप नहीं जा सकते हैं तो आप घर पे भी या अपने जो जिस शहर में आप रहते हैं वहाँ के मंदिर में भी आप भगवान शंकर के उसी रूप को ध्यान में रखते हुए वहाँ पर भी पूजा कर सकते हैं। देखिए, स्थान का बहुत महत्व होता है, इसलिए मैंने ज्योतिर्लिंग की बात की है। वहाँ की बात अलग होती है और आप अपने शहर में अगर कहीं करते हैं तो उसकी बात अलग होती है। लेकिन अगर आप सक्षम नहीं है जाने के तो आप अपने शहर में भी इस चीज़ को कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नए विषय के साथ। तब तक आप रहिए खुश और मुझे दीजिए आज्ञा। जय हिंद।